हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel D study Guru ji में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं FCI Watchman के बारे में, जो आपकी हरियाणा और पंजाब के अंदर जो भर्ती निकली हुई है, तो इसके बारे में वही डिस्कस करेंगे। और आपके जितने भी डाउट होते हैं सभी डाउट मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और अपना डाउट आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर मुझे पता होगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो आपका FCI Watchman का जो हरियाणा का एग्ज़ाम हो चुका है, पंजाब का एग्ज़ाम होना बाकी है और हरियाणा का जो FCI Watchman का रिजल्ट भी आ चुका है, पीईटी के लिए फिजिकल होगा। तो इसमें इन दोनों के लिए ही डिस्कस करेंगे कि इनमें जो आपकी FCI Watchman की भर्ती होती है तो ये किस प्रकार की आपकी जॉब होती है, इसमें छुट्टी कितनी में आपको मिलती है, सैलरी क्या कुछ रहती है, लास्ट सैलरी आपकी कितनी हो सकती है, कितने घंटे आपको काम करना पड़ता है, सब कुछ जितने भी आपके ये डाउट है सभी डाउट आपके क्लियर होने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो FCI Watchman की जॉब जो अभी कैसी होती है, Job Profile. तो FCI Watchman की Job Profile दोस्तों बहुत ही अच्छी होती है। इस पर किसी प्रकार का कोई डिप्रेशन नहीं होता है, दबाव नहीं होता है। इसमें आपको कैसे काम करना पड़ता है तो देखिए, जो सरकारी डिपार्टमेंट के जो गोडाउन होते हैं उनके अंदर आपकी ड्यूटी आती है और गोडाउन में अगर बात करें तो आपकी गेट के ऊपर ड्यूटी आती है। ज़्यादातर जो अभी FCI Watchman गेट के ऊपर होते हैं और यहाँ पर वॉचमैन का मतलब ही सुरक्षाकर्मी होता है। तो यानी कि इनका काम क्या होता है, तो भाई इनका काम होता है जैसे कि बाहर से कोई गाड़ी आती है तो उसकी एंट्री करना और अंदर से कोई गाड़ी बाहर जाती है तो उसकी एंट्री करना, ये इनका काम होता है, गेट पर काम होता है। और काफ़ी बार आपकी ड्यूटी वही गोडाउन पर भी आ सकती है, यानी कि गोडाउन को संभालना, उनको देखना। और जो गोडाउन होते हैं वो आपके चावल और गेहूं के गोडाउन होते हैं, तो उनकी देखरेख का काम आपका होता है। या फिर चावल या गेहूं की गाड़ियाँ बाहर से आती है तो उनको एंट्री करने का आपका काम होता है। और काफ़ी बार क्या होता है कि जो मैनेजर या अफसर होते हैं वो आपको इससे अलग भी काम दे सकते हैं, यानी कि कोई फ़ाइल है तो वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाना या फिर वहाँ से आपको लेके आना, ये काम भी आपका हो सकता है, ये भी वॉचमैन का काम होता है। तो इस प्रकार से आपका भाई ये आपकी जो प्रोफाइल होती है, इस प्रकार से आपको काम करना पड़ता है। और इसमें भाई ज़्यादा कोई प्रेशर वाली बात नहीं होती है, नॉर्मल आप बैठकर आराम से काम कर सकते हैं। आपको रजिस्टर दिया जाता है, उस पर आपको एंट्री करनी पड़ती है। इसके बाद में बात करते हैं कि दोस्तों आपकी जो सैलरी होती है वो सैलरी कितनी होती है, कहाँ से स्टार्ट होती है और कहाँ तक जा सकती है। तो इसमें आपकी जो सैलरी होती है, जो आपका पे स्केल होता है, वो आपका तेईस हज़ार से स्टार्ट हो जाता है और फ्रेंड्स ये आपको चौंसठ हज़ार तक मिलती है, यानी कि तेईस हज़ार से लेकर आपकी चौंसठ हज़ार के बीच में सैलरी रहती है।
और इसमें दोस्तों आपको कितने घंटे काम करना पड़ता है, तो FCI Watchman के अंदर इसमें आपको लगभग बारह घंटे काम करना पड़ता है। इसमें आपको बारह घंटे की ड्यूटी है वो देनी पड़ती है। ड्यूटी आपकी किस प्रकार होती है, तो ड्यूटी आपकी सात से सात हो सकती है या फिर आपकी आठ से आठ हो सकती है। इस प्रकार से आपकी जो भी ड्यूटी होती है। काफ़ी सारे साथियों का डाउट रहता है कि FCI Watchman को क्या रात में भी ड्यूटी करनी पड़ती है। तो देखिए, FCI Watchman को रात को ड्यूटी नहीं करनी पड़ती है, क्योंकि दोस्तों जो पुलिस रिटायर्ड होते हैं और जो फौजी भाई रिटायर्ड होते हैं, रात को उनकी ड्यूटी होती है। इनको जो कोटा दिया जाता है उसके अकॉर्डिंग ये लगे होते हैं। रात में जो अभी या तो पुलिसकर्मी जो रिटायर्ड है या फौजी जो रिटायर्ड है, उनको यहाँ पर रात को ड्यूटी दी जाती है। अब आगे बात कर लेते हैं, अब हम जान लेते हैं कि आपको कितनी छुट्टी मिलती है। तो फ्रेंड्स, संडे वाले दिन आपका कोई ऑफ नहीं होता है, लेकिन हफ्ते के अंदर आपको एक छुट्टी मिलती है और आप किसी भी दिन छुट्टी ले सकते हैं। वो आप पर डिपेंड करता है कि आपको किस दिन छुट्टी लेनी है, तो आप ले सकते हैं। आपको जिस दिन भी काम हो आप उस दिन एक दिन छुट्टी ले सकते हैं। हफ्ते में आपकी एक छुट्टी होती है। संडे का इसमें कोई रोल नहीं होता कि आपको संडे को छुट्टी मिलेगी। संडे को छुट्टी नहीं होती है। हफ्ते में आप किसी भी दिन छुट्टी ले सकते हैं। तो हमने बात कर ली कि कितने घंटे काम करना पड़ता है, तो भाई आपको लगभग बारह घंटे काम करना पड़ता है। शिफ्ट होती है सात से सात हो सकती है या फिर आठ से आठ हो सकती है। सैलरी की बात कर ली हमने, तेईस हज़ार से चौंसठ हज़ार आपकी सैलरी होती है। छुट्टी की बात कर ली हमने, संडे वाले दिन छुट्टी नहीं होती है, बाकी आपकी हफ्ते में एक छुट्टी होती है, आप किसी दिन भी छुट्टी ले सकते हैं। और Job Profile के बारे में हमने जान लिया कि कैसे आपको वर्क करना पड़ता है। तो इसमें आपको भाई गेट पर आपकी ड्यूटी होती है और जो भी गेहूं की या फिर चावल की जो भी गाड़ियां आती है, जो भी वर्कर वहाँ पे आते हैं, उन सभी की आपको एंट्री करनी होती है। और जैसे ही वो बाहर जाते हैं तब भी इनकी एंट्री करनी होती है। तो इस प्रकार से आपको ये वर्क करना पड़ता है, या फिर आपकी गोडाउन में ड्यूटी आ सकती है, वहाँ पर आपको देखना पड़ता है गोडाउन को, ठीक है, संभालना पड़ता है। तो इस प्रकार से ये एक भाई आपकी FCI Watchman के बारे में कुछ जानकारी थी जो आपके साथ में शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ भाई ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, अगर मुझे पता हुआ तो आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आगे की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाले बटन को दबाएं। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you. आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।